हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब है। Hope you people are doing well and welcome back to my YouTube channel Hy.vlogs. आज फिर एक इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए ये है कि तीन चार चीज़ें ऐसी हैं जो कि ऑस्ट्रेलियन Government ने चेंज की हैं पीआर के हवाले से, student post study work visas के हवाले से, ठीक है, और स्टेट्स भी इस पे काम कर रही हैं और State भी Nominations दे रही हैं। अब ये State Nominations क्या होता है, जो ऑफ शोर हैं, जो अभी Australia में नहीं है, उनको नहीं पता, मैं बाद में एंड पे एक्सप्लेन कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि Australia ने जो नॉर्मली एक सेशन में वन सिक्सटी थाउजेंड पी आर देते थे स्टूडेंट्स को, जो Internationalstudents यहाँ पढ़ने आते थे, उसके बाद वो जब पी आर अप्लाई करते थे, उनकी जो पी आर का कोटा था वो अराउंड वन सिक्सटी थाउजेंड होता था नॉर्मली वन सेशन के लिए, एक साल के लिए, ठीक है। लेकिन जो अब की Government है, ये जो लेबर Government है, इसने ये ऐलान किया है कि हम वन सिक्सटी थाउजेंड से अब इसको वन नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कर देंगे, ठीक है। मैं जहाँ पे जिन लोगों की पी आर ए नहीं आती थी, Permanent residency नहीं आती थी, उनके कोई ना कोई रीजंस बना के उनको रिजेक्ट कर दिया जाता था, अब उन, उनको भी मिल सक-, मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि अब पी आर का कोटा ज़्यादा है। इसके पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है कि मैं Australia में, अ, मुख्तलिफ सेक्टर्स में, मुख्तलिफ फील्ड्स में बहुत सारी वैकेंसीज अवेलेबल हैं और उनको लोग चाहिए काम करने के लिए, Australia को रन करने के लिए, जो आप लिटरल मीनिंग्स में लेना तो Australia को रन करने के लिए उनको लोग चाहिए, तो इसलिए फिर वो झोली भर भर के लोगों को बुला रहे हैं, मंगवा भी रहे हैं और उनको पी आर ए भी दे रहे हैं। तो पहला रीज़न, तो पहली गुड न्यूज़ तो यही है कि पी आर के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। अगर आप Australia आ रहे हो या आ गए हो, आप किसी भी स्ट्रीम में हो, तो आप बस अपनी, अ, पीआर के पॉइंट्स क्लियर करना शुरू कर दें, आपको, अ, उम्मीद तो यही है कि पीआर मिल जाएगी। तो दूसरी बड़ी खुशखबरी ये है कि जो नॉर्मली, अ, ग्रेजुएशन लोग करने आते थे, मास्टर लोग करने आते थे या पीएचडी करने आते थे, उनको पोस्ट Study Work वीज़ा दिया जाता था। अब post study work visa normally तो ग्रेजुएशन के बाद दो साल का मिलता था, ठीक है, मास्टर के बाद भी दो साल का मिलता था और पीएचडी के बाद भी दो या तीन साल का मिलता था, ठीक है। अब उसको उन्होंने एक्सटेंड करा है कि ग्रेजुएशन के बाद वो स्टूडेंट वीजा, स्टूडेंट वीजा के ग्रेजुएशन के बाद वो देंगे तीन साल का Work वीजा। अगर आप मास्टर यहां करते हो तो मास्टर के बाद आपको देंगे चार साल का वीजा, तीन से चार साल का, ठीक है। और अगर आप पीएचडी यहां Australia के करते हो तो पीएचडी के बाद आपको पांच से छह साल का Work वीजा दिया जाएगा। मतलब डबल, जहां पे आपको दो साल का मिल रहा था वहां से तीन साल या साढ़े तीन साल चार साल का मिलेगा, जहां पे तीन साल का मिल रहा था वहां तीन या चार साल पांच साल का मिलेगा, जहां पे आपको तीन, जैसे पीएचडी के बाद आपको तीन साल या नॉर्मली चार साल का मिलता था वो आपको पांच या छह साल का मिलेगा।
तो ये दूसरी बड़ी खुशखबरी यही है कि आपको जो स्टूडेंट वीज़ा के बाद वर्क वीज़ा मिलेंगे, उस पर आपको बहुत ज़्यादा Time होगा अपने पीआर के पॉइंट्स क्लियर करने का, बहुत ज़्यादा Time होगा अपनी फील्ड में अपनी स्किल को पॉलिश करने में, अपनी फील्ड में काम करके एक्सपीरियंसेस लेने में आपको बहुत ज़्यादा Time मिल जाएगा। पहले लोगों के पास Time नहीं होता, दो साल तो ऐसे जाते थे, पता भी नहीं चलता। अब तीन या चार साल होंगे तो एक आपके पास लॉन्ग टर्म आपके पास एक अपॉर्चुनिटी मौजूद होगी कि आप अपनी उस अरसे में आपको पढ़ना नहीं होता, आप पे वर्क लिमिटेशन नहीं होती, ठीक है, आपको फीसिस नहीं देनी पड़ती जो मेन प्रॉब्लम है, ठीक है। आपके पास फिर यही होता है कि आपने कैसे न कैसे इन तीन चार सालों में पीआर के पॉइंट्स क्लियर करने हैं। तो दूसरी बड़ी खुशखबरी यही है कि आपके पोस्ट Study Work Visas हैं जो वो एक्सटेंड कर दिए गए हैं। अब आई तीसरी बात, State Nominations. तीसरी बड़ी खुशखबरी यही है कि मुख्तलिफ स्टेट्स ने, अब State नॉमिनेशन क्या होता है, State नॉमिनेशन है 190 या four nine one, sorry, 190 या 491 पीआर अप्लाई करने के लिए State Nominations लेनी पड़ती हैं। State नॉमिनेशन लेनी पड़ती है कि State नॉमिनेट कर दिया है कि हमको इस फील्ड में इतनी लोग चाहिए, ठीक है, इतनी पीआर देनी हमने ये एक मखसूस फील्ड में, तो उसमें आपने फिर अप्लाई करना होता है, तो आपको नॉमिनेशन देते हैं कि हम आपको नॉमिनेट करते हैं, पीआर अप्लाई करें। तो स्टेट ने, मुख्तलिफ स्टेट्स ने, रिसेंटली मैं न्यूज़ पढ़ रहा था, वहां पे तस्मानिया State ने और ज़्यादा नॉमिनेशन बढ़ा दी हैं। इस तरह मुख्तलिफ स्टेट्स में, जैसे आप किसी और State में भी जाते हो, Melbourne या Victoria या New साउथ वेल्स से छोड़ के, तो मुख्तलिफ स्टेट्स हैं वो State Nominations Nominations दे रही हैं, लोगों को पीआरएं दे रही हैं। इसलिए लोग ज़्यादा रुझान अपना सिटीज़ की तरफ या बड़ी सिटीज़ जहाँ पे मतलब सिडनी है New साउथ वेल्स में, Melbourne है इसमें, Victoria में, तो यहाँ पे रुझान नहीं करते, मुख्तलिफ रीजनल स्टेट्स में जाते हैं, रीजनल एरिया में जाते हैं स्टेट्स की, वहाँ पे पीआर की अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा हैं क्योंकि वो नॉमिनेशन ज़्यादा दे रहे हैं। क्योंकि नॉमिनेशन वाली जो पीआर होती है 190 या 491, ये पीआर आसानी से मिल जाती है अगर आपको State नॉमिनेट कर दिया। और जो दूसरी होती है 189, जिसपे आप खुद पॉइंट्स पूरे करते हैं, पॉइंट्स तो उन पे भी पूरे करने होते हैं, लेकिन जिसमें State नॉमिनेशन नहीं होता वो eight nine, one eight nine होता है, जो कि हार्डली आपको बड़ी मुश्किल से ही मिलती है, वो तो लेते किसी एक आधे बंदे को ही मैंने देखा है यहाँ पे या सुना है। तो ये तीन चार चीज़ें हैं जो कि बड़ी ही इंपॉर्टेंट आपको बतानी थी ताकि आप भी खुश हो जाएं। आप Australia में हैं तो फिर भी खुश हैं, नहीं हैं तो फिर भी खुश हैं। अपने Visas पे पहले ध्यान दें, अगर आप ऑफ शोर हैं अपने Visas पे ध्यान दें। यहाँ आके सब कुछ क्लियर हो जाता है। बड़े सारे लोग यही सवाल पूछते हैं कि ये हो जाएगा, वहाँ पे पीआर कैसे मिलेगी, जॉब कैसे मिलेगी, वो कैसे होगा, ये कैसे होगा। तो भाई सबसे पहले आप Australia आओ, देन ये चीज़ें डिस्कस करना। पहले अपना वीज़ा तो क्लियर करो। अगर आपने माइंड बना ही लिया है जब Australia जाना है, ठीक है, Australia जाके पढ़ना है या Australia जाके रहना है, तो भाई सबसे पहले वीज़ा तो लगाओ। वीज़ा लगा नहीं होता और सवाल पूछ रहे होते हैं पीआर के, जो कि अभी पता नहीं कब आनी है, तो कब आपने उसके बारे में क्या पढ़ना, क्या सोचना है। तो पहले अपने वीज़ा पे ध्यान दो, वीज़ा लगवाओ। वीज़ा अभी बड़ी मुश्किल से दे रहे हैं, आप अपनी फाइल मजबूत करो, एजेंट से, अच्छे एजेंट्स के साथ पास जाओ, ठीक है, और अच्छी फाइल बना के वीज़ा के लिए अप्लाई करो, ना कि ਐਵੇਂ ही कोई ना कोई कहीं से डॉक्यूमेंट डाल दिया और चलो भाई, क्योंकि ये फुद्दू खाता नहीं है। तो खुश रहें, आबाद रहें। Hope you enjoyed my video. See you next time and खुदा हाफिज़।